डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और उसे सबमिट करो और तीन सेकंड के अंदर उसका वीडियो सॉल्यूशन पाओ। क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके नीट, आईआईटी, जेईई मेंस और एडवांस के लेवल तक। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel L G R study I T I में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग ITI प्रवेश परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए जीके और जीएस के महत्वपूर्ण क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का तेरह नंबर वीडियो है। इस वीडियो सीरीज का बारह वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो जो लोग अभी तक इस सभी वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह सभी वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि पिछले क्लास में हम लोग जो है तीन सौ क्वेश्चन तक जो है डिस्कशन कर चुके हैं। तो आज आपका क्लास जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तीन सौ एक नंबर क्वेश्चन से क्या होगा, स्टार्ट होगा। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आप भी LGR Study का जो ऑफिशियल ऐप है, जिस ऐप पर आप सभी को जो है पता होगा कि 10th, 12th, ITI, पॉलिटेक्निक और पारामेडिकल, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 10th, 12th और यहाँ पर आप देख सकते हैं ITI, पॉलिटेक्निक और पारामेडिकल के बेहतर तैयारी के लिए सब कुछ यहाँ पर आपको उपलब्ध है। तो अगर आप भी यह मोबाइल ऐप, ये जो आपका मोबाइल ऐप है, अगर यह भी आप लोग भी अगर डाउनलोड करके रखे हुए हैं और अगर अभी तक अपडेट नहीं किए हैं तो अभी का अभी आप इस मोबाइल ऐप को अपडेट कर लीजिए, क्योंकि आपको बता दें कि आप सभी को पता होगा कि इस ऐप पर कुछ जो है टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा था। आपको बता दें कि सभी प्रॉब्लम को ठीक करके जो है इसको फाइनल अपडेट कर दिया गया है। और अगर आप इस ऐप को नहीं अपडेट करेंगे तो तीन से चार दिन के अंदर यह ऐप आपके पास जो है वो काम करना बंद कर देगा, तो आप इसका यूज नहीं कर पाएंगे। तो जो लोग जो है अपडेट नहीं किए तो आज का आज अभी का अभी जो है अपडेट कर लीजिए। और अपडेट कैसे करना है आपको बता देते हैं। ऐसे ही आप लोग ऐप ओपन कीजिएगा तो होम पेज पे अभी आप है और यहाँ पर ऊपर में आप देखेंगे बाएं तरफ में थ्री डॉट आपको दिखाई दे रहा है। इस थ्री डॉट पर जैसे ही आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। तो चलिए हम क्लिक करके दिखा देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है और एक ऑप्शन आपका रेट अस का भी है। तो रेटस का जो ऑप्शन है उस पर आप क्लिक करके भी आप ऐप को अपडेट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपको प्ले स्टोर पे ले जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपडेट का ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, इस ऐप को ज़रूर अपडेट कर लीजिएगा, नहीं तो आपका ऐप काम करना बंद कर देगा, तो फिर आप जो है परेशानी में पड़ जाएंगे। तो आपको ऐप को अपडेट कर लेना। जो लोग डाउनलोड नहीं किए हैं उस ऐप को, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन जो आपका तीन सौ एक नंबर से स्टार्टिंग होगा। क्वेश्चन है कि सौर मंडल में सबसे अधिक उपग्रह किस ग्रह के पास हैं। उपग्रह जो है सबसे अधिक किस ग्रह के पास हैं, यह आपको बताना है। तो तीन सौ एक का जो आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखिएगा बृहस्पति के पास सबसे अधिक उपग्रह हैं। और वहीं पर आपको अगर यह पूछ दिया जाए कि पृथ्वी के पास कितना उपग्रह है, तो याद रखिएगा कि पृथ्वी का केवल एक उपग्रह है, कौन? तो चांद। चांद जो है केवल एक ही उपग्रह है पृथ्वी का, यह आप याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट आप देखेंगे 302 नंबर क्वेश्चन को, भारत का क्षेत्रफल लगभग डॉट डॉट वर्ग किलोमीटर है। तो देखिए आपको बता दें कि यहाँ पर लगभग में आपको आंसर बताना है, लेकिन एक्यूरेट आपको पता होगा तब तो आप लगभग में बता सकते हैं। तो देखिए भारत का जो क्षेत्रफल है वो बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, यानी कि बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। तो इसको आप लगभग में क्या कह सकते हैं? तो देख सकते हैं कि बत्तीस लाख तो है ही, और बत्तीस लाख के बाद सतासी हज़ार है, तो सतासी हज़ार किसके आ, आ, पास है? तो तैंतीस लाख के पास है, तैंतीस लाख के आसपास में है, नौ की इकतीस लाख के, सत्ताईस और उनतीस लाख के पास नहीं है। तो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है भारत का क्षेत्रफल, तो इसको आप लगभग तैंतीस लाख कह सकते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरह से समझ सकते हैं कि भारत का क्षेत्रफल लगभग तैंतीस लाख वर्ग किलोमीटर है, आप इस तरह से याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे 303 नंबर क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन का स्थापना विवेकानंद जी किए थे, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखेंगे जो आपका 304 नंबर क्वेश्चन है कि शक संवत कब प्रारंभ हुआ। सबसे पहले तो बहुत सारे स्टूडेंट यह ही नहीं जानते कि संवत क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट संवत के बारे में ही नहीं जानते होंगे। तो आपको बता दें कि संवत क्या है। संवत अभी आप कैलेंडर जानते हैं, कैलेंडर जिसमें आप देखते हैं डेट देखते हैं, वो उस समय में पौराणिक समय में कैलेंडर को ही हम लोग जो है संवत के नाम से बोलते थे। और शक राजाओं ने शक संवत चलाया था, भारत का जो शक राजा था, ठीक है, तो शक राजाओं ने शक संवत चलाया था। तो शक संवत का प्रारंभ कब हुआ था, इस कैलेंडर का प्रारंभ कब हुआ था? तो यहाँ पर 304 का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे अठहत्तर एडी में, अठहत्तर ईसा पूर्व भी आप इसको बोल सकते हैं, सॉरी ईस्वी बोल सकते हैं, ठीक है, अठहत्तर ईस्वी में इसका जो है प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट आप देखेंगे 305 नंबर जो क्वेश्चन है कि मनुष्य के हृदय में कितने कोष्टक होते हैं। तो याद रखिएगा मनुष्य के हृदय में चार कोष्टक होते हैं, मतलब जो मनुष्य का हृदय है आप इसको लगभग इस तरह से बनाते हैं, बट इस तरह का फिगर नहीं होता है, ठीक है। तो इस ये चार भागों में क्या होता है, बटा होता है। नेक्स्ट आप देखेंगे 306 नंबर क्वेश्चन है कि जम्मू कश्मीर को कौन से कौन सा धारा के अंतर्गत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, यह आपको पता करना है, बताना है कि आपको सभी को पता होगा कि जम्मू कश्मीर को एक विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, तो किस धारा के अंतर्गत प्राप्त था? तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि धारा 370 के तहत उसको जो है विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, जिसको अब हटा दिया गया है। किसको हटा दिया गया है? तो धारा 370 को हटा दिया गया, जिसके कारण वहाँ उसका जो विशेष राज्य का दर्जा था वो अब समाप्त हो गया है और एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया, आप सभी को पता होगा। 307 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे कि सिंहभूम किसके लिए प्रसिद्ध है। सिंहभूम आपको बता दें कि यह झारखंड का एक स्थान है और यह तांबा खनिज के लिए सबसे अधिक जो है फेमस है। वहाँ पर सबसे अधिक क्या है, कोयला भी है, लोहा भी है, एल्युमिनियम भी है, बट सबसे अधिक किसके लिए है? तो तांबा के लिए वह फेमस है। कौन चीज़? सिंहभूम कहाँ है? तो झारखंड के अंदर है। नेक्स्ट आप देखेंगे 308 नंबर क्वेश्चन, विश्व में टीन का सर्वाधिक उत्पादक कौन सा है? टीन जो है सबसे अधिक उत्पादन किस देश के द्वारा किया जाता है? तो यहाँ पर 308 का आपका डी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंडोनेशिया, इंडियो, इंडोनेशिया आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन आप लोगों को दिख रहा होगा तो उस पर क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का बहुत सारा वीडियोज आप लोगों के लिए और भी इस चैनल पर हम लेकर के आने वाले हैं। देखेंगे अगले क्वेश्चन 309 नंबर क्वेश्चन को, काफ़ी महत्वपूर्ण है। बोला जा रहा है कि तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा, किसने कहा था? यह नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो यहाँ पर याद रखिएगा कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही होगा, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा जो है यह नारा दिया गया था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ठीक है, नेक्स्ट 310 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा डाक विभाग से संबंधित है? डाक विभाग से संबंधित कौन चीज़ है? तो 310 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, पैन जो है आपका किससे संबंधित है? आ, डाक विभाग से संबंधित है, आप याद रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका 311 नंबर, बोला जा रहा है कि सिस्मोग्राफ का उपयोग क्या मापने के लिए होता है? तो 311 का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा, भूकंप का झटका मापने के लिए सिस्मोग्राफ का उपयोग होता है, यह आप याद रखेंगे। 312 नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि धारा की इकाई क्या है। धारा कहने का मतलब है यहाँ पर विद्युत धारा, विद्युत धारा इलेक्ट्रिक करंट का जो है आपको इकाई डैट मीन्स यूनिट बताना है। तो याद रखिएगा कि एम्पियर होता है, विद्युत धारा का इकाई यानी कि यूनिट जो होता है वो एम्पियर होता है, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे 313 नंबर, कुछ क्वेश्चन हम आपसे भी पूछ सकते हैं तो तैयार रहिएगा और उसका आंसर जो है फास्ट कीजिएगा। 2 से 3 क्वेश्चन हम आपको टेस्ट के रूप में भी पूछ सकते हैं, तो आप लोग जो है ज़रूर से ज़रूर आंसर कीजिएगा। 313 नंबर क्वेश्चन है कि जल का हिमांक यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट है, जल जो है उसका फ्रीजिंग पॉइंट आपको बताना है, मतलब जल कितने डिग्री सेल्सियस पर जो है वो क्या होती है, जम जाती है। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, 0 डिग्री सेल्सियस यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। 313 का आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बढ़ जाते हैं आगे और यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे अगले क्वेश्चन को, 314 नंबर क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी गैस हवा में सबसे अधिक अनुपात में उपस्थित है।
हवा में आप सभी को पता है कि बहुत सारे गैस मिक्स है, तो सबसे अधिक किस का जो अनुपात है, तो याद रखिएगा नाइट्रोजन। कौन से अधिक है? सबसे अधिक नाइट्रोजन है। और नाइट्रोजन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि अठहत्तर प्रतिशत जो है वो नाइट्रोजन ही है वायुमंडल में, ठीक है। और 21 प्रतिशत आपका ऑक्सीजन है और एक प्रतिशत में बाकी के अन्य गैस हैं। ये सब भी आप याद रखिए, सभी आपको कहीं ना कहीं काम आ सकता है। आगे बढ़ते हैं, 315 नंबर क्वेश्चन को देखिए। बोला जा रहा है कि किसी लेंस, यहाँ पर की होगा, याद रखिएगा इसको की पढ़ेंगे आप, किसी लेंस की क्षमता किस में व्यक्त की जाती है, तो लेंस के क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है, सिंपली यह आपको बताना। तो याद रखिएगा कि डायोप्टर होता है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक डायोप्टर होता है। नेक्स्ट आप देखेंगे 316 नंबर क्वेश्चन, कार्बन एक, कार्बन एक क्या है, धातु अधातु यौगिक मिश्र धातु क्या है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि यहाँ जो है 316 का जो सही आंसर होगा वो बी होगा, अधातु है कार्बन। कार्बन क्या है, अधातु है, यह आप याद रखेंगे। 317 नंबर क्वेश्चन है कि मानव शरीर में रक्त कहाँ शुद्ध होता है। यह काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन और सिंपल भी है, तो आप सभी इसका आंसर करेंगे कमेंट में। मानव शरीर में रक्त कहाँ शुद्ध होता है, इसका आंसर आप लोग कमेंट में करेंगे। ए ऑप्शन आपको हृदय दिया गया है, बी ऑप्शन वृक्क है, सी ऑप्शन फेफड़ा है, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं है। तो आप लोग कमेंट के माध्यम से इसका आंसर बताइए कि 370 नंबर का ए बी सी या डी कौन सा सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं 318 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। बोला जा रहा है कि किसकी उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। तो पत्तियों का रंग जो है हरा होता है पर्णहरित के कारण, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्लोरोफिल बोलते हैं। पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल के कारण इसका रंग जो है हरा होता है, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे 319 नंबर क्वेश्चन को, बोला जा रहा है कि यकृत यानी कि लीवर का कार्य क्या है। लीवर आप सभी जानते होंगे यकृत, तो उसका काम क्या है यह आपको यहाँ पर बताना है। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आप लोग करेंगे, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आप लोग इसका आंसर करेंगे कि आखिर यकृत यानी कि लीवर का क्या कार्य होता है, ठीक है। जिस लोगों को आंसर ना पता रहे तो फिर आप टेंशन नहीं लीजिएगा, कमेंट में लिख दीजिएगा कि सर हमको उन 319 का आंसर जो है नहीं पता है, तो हम आपको रिप्लाई कर देंगे, वहाँ से भी आप सीख सकते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे 320 नंबर क्वेश्चन, चमगादड़ क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और बार बार पूछा हुआ क्वेश्चन है यह। तो आपको बता दें कि चमगादड़ एक स्तनधारी है, यह पक्षी नहीं है। देखिए पक्षी जनरली जो होती है वो अंडा देती है और अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाती है, ठीक है। लेकिन चमगादड़ के बारे में आपको बता दें कि चमगादड़ जो अपने बच्चे को जन्म देती है और यह अपने बच्चे को दूध भी पिलाती है, इसीलिए चमगादड़ को स्तनधारी बोला गया है, ठीक है।
नेक्स्ट आप देखेंगे 321 नंबर क्वेश्चन है कि कुनैन पेड़ की छाल का उपयोग किसके उपचार के लिए किया जाता है? उपचार मीन्स इलाज, किसके इलाज के लिए किया जाता है, किस बीमारी के इलाज के लिए? तो 321 का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, मलेरिया यहाँ पर आप जो है याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपका 322 नंबर क्वेश्चन, मछली सांस लेती है, मछली सांस किससे लेती है? तो गिल्स से सांस लेती है, यानी कि गलफड़े से सांस लेती है मछली, या आप जो है याद रखेंगे। और मनुष्य किससे से सांस लेते हैं? तो मनुष्य फेफड़ों से सांस लेते हैं, न कि नाक से लेते हैं। नाक से सांस नहीं लेते हैं, फेफड़ा से सांस लेते हैं मनुष्य। 323 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस रक्त समूह वाले व्यक्ति को सर्वाधिक रक्तदाता कहा जाता है? कौन रक्त समूह वाले व्यक्ति सभी को रक्त जो है दान कर सकते हैं, अधिक से अधिक व्यक्ति को रक्त दान कर सकते हैं? तो ओ, ब्लड ग्रुप ओ वाले जो है याद रखिएगा, ओ यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका, किसने सर्वप्रथम कहा कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है? किस व्यक्ति ने कहा था? तो यहाँ पर 24 का डी ऑप्शन आप याद रखेंगे, कॉपरनिकस के द्वारा ऐसा पहली बार जो है बताया गया था। नेक्स्ट आप देखेंगे 325 नंबर क्वेश्चन, आ, बोला जा रहा है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस में होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस में क्या होता है? तो 325 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, कैल्शियम होता है, यह जो है आप याद रखेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और जो लोग अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको लाल रंग का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब का, उसको दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर भी क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और आपको बता दें कि जो लोग जो है LGR Study का जो यह मोबाइल ऐप है, इसको अगर अभी तक आप लोग अपडेट नहीं किए हैं इस वाले ऐप को, तो ज़रूर से ज़रूर जो है अपडेट कर लीजिएगा, नहीं तो आपका यह ऐप 2 से 3 दिन के अंदर काम करना बंद कर देगा, तो आप लोग फिर प्रॉब्लम में पड़ जाएंगे। इसीलिए जो लोग अपडेट नहीं किए हैं तो ज़रूर इसको अपडेट कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।